Numeric current format. अब हम पढ़ने वाले हैं format एग्जाम्पल्स फील्ड प्रॉपर्टीज़ के बारे में, ठीक है। इसमें हम लोग देखेंगे कि जो भी हम लोग डेटा टाइप्स पढ़े हैं उसका बेसिकली format कैसे होना चाहिए। जैसे नंबर है, नंबर क्या है, एक डेटा टाइप है जिसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं। आपका जनरल format आता है, है ना। जनरल format में क्या है, display the number as entered, जैसे आप एंटर्ड करोगे वैसे ही दिखा देगा, ठीक। दूसरा है minus one two three four five, ठीक है, जैसे ये है तो फॉर the sign representation, जैसे प्लस है या माइनस है तो दोनों को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक। कुछ में डेसिमल प्लेसेस होने चाहिए तो ये देखो डेसिमल प्लेसेस के लिए है, और कुछ क्या है नॉन डेसिमल, ठीक। नॉन डेसिमल रहे लेकिन सेपरेटर यूज़ करते हैं। सेपरेटर आपको पता है ना, जैसे कॉमा लगाते हैं, है ना, दो टाइप के कॉमा इंसर्ट करते हैं हम लोग, एक तो इंडियन मतलब करेंसी सिस्टम के बेस पे और दूसरा एक होता है इंटरनेशनल करेंसी सिस्टम के बेस पे। तो ऐसे आप कॉमा या सेपरेटर यूज़ कर सकते हैं, ठीक। दूसरा है signed representation, comma separator decimal places, ठीक। तो साइंड रिप्रेजेंटेशन के साथ भी डेसिमल प्लेस के साथ हम सेपरेटर यूज़ कर सकते हैं। तो ये रिप्रेजेंटेशन है, इसका कोई इंपॉर्टेंट उतना है नहीं, पेपर में इस टाइप का नहीं आता। बस आपको जनरली जो है डेटा टाइप जो हम लास्ट वीडियो में पढ़े हैं उसके बारे में ज़्यादा पूछता है, ठीक। परसेंटेज को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो either we can represent the percentage as a plus और माइनस साइंस के साथ हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं और बिना डेसिमल के, या दूसरा हम डेसिमल या एक्यूरेट जो वैल्यू है उसको डेसिमल के बाद दो नंबर के साथ प्रेजेंट कर सकते हैं। That is the sign number representation two decimal places. For it is advise that you read the footnote at the end of this. अब क्या फुट नोट दिया है बेटा इसमें, देखिए जैसे थर्ड दिया आपका करेंसी है ना, आपको नीचे में और जो दिया उसको आप पढ़िएगा। करेंसी के लिए पता है आपको यूज़ the thousand separator, हम लोग कॉमा लगाते जाते हैं, ठीक। And display the negative numbers as a minus sign and the amount can be represented up to the two decimal places, ठीक। जैसे eight thousand point five fifty पैसे लाइक that, ठीक। The negative values in red colour by choosing the format category so in the colour. अब जिस कलर का वैल्यू चूज़ करना चाहती हूँ उस कलर में आएगा। जैसे माइनस कोई वैल्यू है, नेगेटिव वैल्यू है, वो रेड कलर में शो होगा, ठीक। तो वो format आप खुद से कर सकते हैं। तो ये format के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे। करेंसी format था, न्यूमेरिक format था। अभी देखो और क्या आ रहा है आगे, ब्लैक एंड रेड कलर यहाँ पे दिया है, देखिए माइनस वाला ब्लैक एंड रेड कलर में करके। तो ये format को आपको खुद से पढ़ना ही है, आपका एक प्रकार से होमवर्क बोल सकती हूँ मैं, ठीक है। आपका होमवर्क या क्लास वर्क जो भी लो उसको आपको खुद को पढ़ के समझना है ना। ये कलर वलर का ये तो ऐसा कुछ पूछा नहीं जाता, सिर्फ आपको ध्यान रखना है कि कौन किस कलर में रिप्रेजेंट होता है। साइंटिफिक format है, scientific format is used standard scientific notation for displaying the numbers and can be one of the following format. Scientific format आपको पता है, जैसे one point two three E plus zero zero three, इसका मतलब क्या होता है, it is the exponent of It is the representation with exponent having up to three digit, है ना। तो ये एक्सपोनेंट के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं जिसका डिजिट क्या होगा, थ्री डिजिट का। जैसे ट्वेंटी की पावर में हंड्रेड, थ्री डिजिट का टेन वो है ना नंबर, तो इस टाइप से कुछ रिप्रेजेंटेशन होते हैं, ठीक। और ये साइंटिफिक format जिसमें जो पावर है वो टू डिजिट तक का हो, तब के फॉर्म में ऐसा करते हैं। एक्सपोनेंट मतलब पावर होता है बेसिकली, है ना। तो ये है फ्रैक्शन रिप्रेजेंटेशन, आपको पता है फ्रैक्शन जानते हैं ना, one by eight, one by two ऐसा वाला, तो उसके लिए ये प्रेजेंटेशन है। टेक्स्ट के लिए हम लोग इन्वर्टेड कॉमा या डबल कोट्स का यूज़ करते हैं, इसको बोलते हैं डबल कोट्स, है ना। सिंगल कोट डबल कोट दो होता है। टेक्स्ट format के लिए हो गया ये। अब है आपका टेक्स्ट फील्ड टाइप, ठीक है। टेक्स्ट फील्ड टाइप में आपको पता है कि टेक्स्ट जो है कोई भी अल्फ़ाबेट जो है उसमें शो होता है। डेट टाइप में डेट शो होता है, जैसे इसमें लिखा है Friday April three two thousand twenty one, तो ये ऐसा लिख सकते हैं। शॉर्ट डेट है फोर थ्री ट्वेंटी वन, ऐसा टाइम टाइप का होगा। फील्ड टाइप तो टाइप ये तो हम पढ़ चुके हैं, फील्ड टाइप या बोलना चाहिए डेटा टाइप, है ना, आपको कोई भी नाम से आ सकता है। बुलियन पढ़ लिया, बुलियन का मतलब बता दी थी, यस नो या ट्रू फॉल्स या फिर वन और ज़ीरो ऐसा करके भी आ सकता है, तो बुलियन टाइप का हो सकता है, ठीक। आ रहा है समझ में? नेक्स्ट टॉपिक है डेटा validation. तो डेटा validation के बारे में भी बताई थी। डेटा validation मतलब कुछ ऐसे फील्ड्स होते हैं जिसकी एंट्री रिक्वायर्ड होती है, कंपलसरी होती है, like your name, date of birth, address and the first phone number, है ना। फ़ोन नंबर पहला वाला वो बहुत इंपॉर्टेंट है, सेकंड is optional, है ना। सेकंड नंबर आप नहीं डालोगे तो भी चलेगा। Your email ID is optional, but your father's name, your mother's name and your Aadhaar number, है ना, कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन होते हैं वो क्या होते हैं, कंपलसरी होते हैं, है ना। तो that fields are और that entries that text is important, है ना। जो टेक्स्ट है या जब बोलना चाहिए टेक्स्ट बॉक्स बोलो या एंट्री बोलो, जो भी है वो इंपॉर्टेंट होता है या रिक्वायर्ड होता है, और कुछ रिक्वायर्ड नहीं होते। तो जो कंपलसरी है उसको हम लोग एंट्री रिक्वायर्ड करके जो प्रॉपर्टी आता है उसको यस करते हैं, और कुछ नहीं होता है ज़रूरी या हमको लगता है कि नहीं अगर ये इन्फॉर्मेशन नहीं भी दे, लाइक ईमेल आईडी, वो ऑप्शनल है। कुछ लोग का ईमेल आईडी नहीं रहता होगा तो अगर वो ईमेल आईडी नहीं देंगे तो भी मतलब चलेगा, है ना, उतना कंसिडरेबल है। जैसे दो फ़ोन नंबर का ऑप्शन दिया है मान लो का, तो फिर एक फ़ोन नंबर डालो, दूसरा नहीं भी डालोगे तो भी चलेगा, समझ में आ रहे? लेकिन अगर एड्रेस ना हो तो कैसे पॉसिबल है बताइए? आपका नाम ही ना हो तो ये ऐसा कुछ फॉर्म हो सकता है क्या? किसी का फॉर्म का भर रहे हो आप उसमें नाम ही गायब हो, तो ऐसा नहीं हो सकता ना। तो name field is what compulsory है ना, the entry in the name field is compulsory. तो एंट्री रिक्वायर्ड में हम क्या करेंगे, नेम वाले फील्ड में एंट्री रिक्वायर्ड कर देंगे, यस कर देंगे, ठीक। उसी को बोलते हैं validation, समझ जाओ। और दूसरा चीज़ क्या होना चाहिए, वैलिड डाटा भी एंटर होना चाहिए। अब नाम में एक दो तीन चार रखेगा तो, तो गलत बात है भैया, है ना, कुछ ऐसा होना चाहिए बेटा ना। डेटा validation का आप डेफिनेशन याद कीजिए। देखिए आप कितना भी समझिए, पेपर में तो आपको कंप्यूटर का टर्म ये थोड़ा टेक्निकल होके ही लिखना है, Try to avoid to write in your own words. आप बाकी सब्जेक्ट में अपने मन से लिख सकते हैं, पर कंप्यूटर में आपको थोड़ा सा टेक्निकल होना पड़ता है और जो बुकिश टर्म है, है ना, जो टेक्निकल टर्म्स है उसको लिखना पड़ता है। इससे क्या होता है, इंप्रेशन अच्छा जाता है, सामने वाले को ये लगता है कि हाँ बच्चा कुछ समझा है। आप एग्जाम्पल अपने ओन वर्ड्स में दे सकते हो, but you can not write the definition of any particular thing in your own words. अगर क्योंकि क्या होता है, जैसे हम डेफिनेशन को अपने ओन वर्ड्स में लिखने की कोशिश करें तो थोड़ा का शब्द का हेर फेर होता है, कोई चीज़ एक इधर से उधर हुई ना तो फिर मीनिंग जो है चेंज हो जाता है, है ना। तो आप कोशिश करिए कि इन एवरी सब्जेक्ट है ना, try to write the definition of any particular topic in the bookish word और do not try to write in your own words, है ना। पर अगर आप समझ गए हो और आपको चीज़ वो चीज़ें अगर याद नहीं आ रही है जो बुक का है, तब आप अपने हिसाब से सही तरीके से अरेंज करके लिख सकते हैं, है ना। पर कोशिश करनी कि आप उस चीज़ को थोड़ा सा लर्न भी करें और थोड़े से आ, क्या है टेक्निकल टर्म्स का या बुकिश टर्म का यूज़ करने का कोशिश करें, है ना। जैसे हिंदी भी है, इंग्लिश है, आपका साइंस साइंस में तो खैर आपको तो यूज़ करना ही पड़ता है, है ना, ओन वर्ड्स और टेक्निकल टर्म्स। साइंस का टर्म्स भी बहुत कठिन होते हैं। पर ये यही चीज़ें हैं कि कुछ अपने से ही आपको आ, समझना रहता है और कुछ बुकिश चीज़ें लिखनी रहती है, है ना। क्योंकि हमको तो मार्क्स के बेस पे, मतलब मार्क्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है फ़िलहाल के लिए, एट प्रेजेंट हमको तो मार्क्स इंपॉर्टेंट है, है ना। और सामने वाले को तो हम एक्सप्रेस नहीं कर सकते। कभी कभी क्या होता है, हम बोलना कुछ और चाहते हैं और लिख कुछ और लेते हैं, है ना। कभी ऐसा होता है आपकी क्लास में बहुत आधे से ज़्यादा बच्चों का यही प्रॉब्लम है, है ना। They they want to write something but they had written something else, कुछ और ही लिख देते हैं उन लोग, है ना। कुछ लोग ऐसे ही होते हैं जो बहुत कुछ ऐसा लिखे भी हैं, तो ये ऐसा नहीं करना है बेटा। So let's focus on the definition of data validation. Data validation refers to the process of ensuring that only the valid data as per set norms or rules should be allowed in the table. आपको पता है कैसे हुआ। अब देखो ये इतना टफ लग रहा होगा आपको, थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, पर इसका मतलब क्या हुआ, जो हम लोग पढ़े कि जिस फील्ड में जो टाइप का डाटा आना चाहिए उस टाइप का डाटा को उस फील्ड में भरे। That is simple as a data validation, but we can not write like that ना, हम उसको अब ऐसा नहीं बता सकते, है ना। You have to write like in in this form actually. Data validation refers to the process of ensuring that only the valid data as per the set norms, जिस प्रकार से सेट किया गया है या जिस प्रकार से बताया गया है उसी प्रकार से ही बनना है, और the rules, जैसे रूल्स में डिफाइन है, should be allowed in the table, है ना। तो उस टाइप का डाटा ही आपको टेबल में अलाउ करना है। Okay, the null value representation a legal empty value. तो आप जैसे जैसे मैं बोली थी ना, किसी में हम वैल्यू को नहीं पुट कर रहे हैं या कुछ चीज़ें में वैल्यू नहीं डाल रहे हैं। सपोज सपोज़ क्या होता है, first name, middle name, last name होता है। तो मेरा मिडिल नेम ही है, जैसे मैं बबीता लिखती हूँ, सीधे देवांगन लिखती हूँ, बीच में मिडिल नेम कुछ नहीं है ना, तो मिडिल नेम की वैल्यू को हम लोग कुछ नहीं भर रहे हैं। कुछ लोग मिडिल नेम समझ रहे हो ना, जैसे किसी का नाम रहता है आ, कोई भी, जैसे राम कुमार सिन्हा ऐसा टाइप का, तो राम के बाद बीच में कुमार आया, फिर सिन्हा आया, तो ये जो मिडिल नेम वाला ऑप्शन कुछ फॉर्म में ऐसा रहता है, कुछ चीज़ में वैसे ही देते हैं, first name, middle name and the last name. तो कुछ लोग मिडिल नेम जो इसका रहता है वो भरते हैं, कुछ लोग नहीं भी भरते हैं, है ना। तो इस टाइप में जिसमें हम जिस फील्ड में वैल्यू नहीं डालते हैं उस फील्ड में क्या होता है, ऑटोमेटिकली या बाय डिफ़ॉल्ट तो नल ले लेता है। तो null is the valid representation of legal empty data. Empty या किसी भी फील्ड में अगर नल वैल्यू है, इसका मतलब उसमें वैल्यू आप नहीं डाले हो या उसकी वैल्यू ज़ीरो है, ठीक है। और अच्छा ये एक चीज़ और नल से याद आया, आपको ये पता है ना कि यूनिक की या प्राइमरी की जिस फील्ड को हम रिप्रेजेंट करेंगे या कि जिस फील्ड को हम प्राइमरी की बनाएंगे उसमें हम नल वैल्यू को नहीं रख सकते या हम ऐसा नहीं कर सकते कि उस कॉलम को स्किप कर दें। गेटिंग समथिंग और नॉट? कुछ समझ आ रहा है? कुछ समझ आ रहा है कि नहीं आया जो मैं बताई? आप जो भी फील्ड को प्राइमरी की डिक्लेयर करोगे उसको आप खाली नहीं छोड़ सकते या उसको स्किप नहीं कर सकते। That's it. Okay, now setting the field property. आपको फील्ड प्रॉपर्टी सेट करने भी आता है, इसका प्रोसीजर भी बहुत सिंपल, आप इसको पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा that how you can set the field properties, है ना। यही है फील्ड प्रॉपर्टी में सेट करने का, फील्ड का नाम स्पेसिफाई करना है, फील्ड का डेटा टाइप स्पेसिफाई करना है, और डिस्क्रिप्शन तो ऑप्शनल है, आप डिस्क्रिप्शन डालो तो भी ठीक, नहीं डालो तो भी ठीक। Okay, so this is how we have completed session three. I hope आप लोग को समझ आया हो। और इसके बाद जो मेन पेपर है, पेपर बोलना चाहिए या क्या बोलूँ, एक्सरसाइज है, उसको मैं बताऊंगी, है ना, जो प्रैक्टिकल बेस्ड एक्सरसाइज है। ओके क्लास, और अगर आपको नहीं समझ आया तो प्लीज़ करके एक बार और इस चैप्टर को पढ़ें, आपको पूरा समझ आ जाएगा। बहुत ही सिंपल टर्म्स में लिखा है क्लास। बाय।